जय Hind everyone, very warm welcome to all of you. So कैसे हैं आप सभी? आज है 29 जनवरी 2024 और आज की इस WEEKLY CURRENT AFFAIRS की क्लास में 22 जनवरी से लेकर 28 जनवरी तक के जितने भी इंपॉर्टेंट नेशनल, इंटरनेशनल और मध्य प्रदेश के करंट अफेयर के मुद्दे थे उन सभी की हमें चर्चा करना है। जो आज इस क्लास को पहली बार देख रहे हैं, आप सभी को बता दूँ हमारी WEEKLY CURRENT AFFAIRS की क्लास चलती है जिसमें हम लोग हर मंडे 9:30 पीएम पर करंट अफेयर के महत्वपूर्ण मुद्दों को केवल 50 से 60 मिनट की क्लास में पूरी तरह से कवर करने की कोशिश करते हैं। इससे आप करंट से अपडेट भी रहते हैं, साथ ही साथ आपकी समय और ऊर्जा दोनों की ही बचत होती है। बचे हुए समय को आप ऐसे सब्जेक्ट में लगा पाते हैं जो आपका कमजोर है। तो ध्यान रखिएगा, अगले 50 से 60 मिनट आपको पूरे फोकस के साथ बैठना है, कॉपी पेन लेकर बैठना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप लगातार नोट करते हुए चलेंगे। पूरी कोशिश रहेगी कि जितने भी महत्वपूर्ण मुद्दे हैं उन्हें आपको क्लास के भीतर ही याद करवा दूँ। बट आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें, Aakar IAS के प्लेटफॉर्म पर ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही मोड पर प्रीलिम्स और नए मेंस के नए सिलेबस के अकॉर्डिंग बैचेस की शुरुआत हो चुकी है। प्रीलिम्स के जो बैच की टाइमिंग है वो दोपहर दो टू थर्टी यानी ढाई बजे है, जबकि मेंस की जो टाइमिंग है सुबह आठ बजे है। दोनों ही बैचेस में आपको फाइव डेज का डेमो भी प्रोवाइड कराया जाएगा। तो आज के कौन-कौन से हमारे मुद्दे रहने वाले हैं, सबसे पहले हमें डिस्कस करना है भारत रत्न के बारे में। आप सभी को पता है बहुत ही महत्वपूर्ण ये जो है करंट अफेयर का टॉपिक बन चुका है। साल भर में जितने भी एग्जाम होंगे कहीं ना कहीं कर्पूरी ठाकुर जी से क्वेश्चन पूछा जाएगा। कर्पूरी ठाकुर को भारत मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया। पद्म पुरस्कार 2024 की भी घोषणा की जा चुकी है। मध्य प्रदेश के चार हस्तियों को पद्मश्री मिला है। पचहत्तरवें रिपब्लिक डे के बारे में भी इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में पढ़ेंगे। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में मध्य प्रदेश की झांकी रही और क्या खास थी इस झांकी में, उसे भी चर्चा करना है। हमारा संविधान हमारा सम्मान हाल ही में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी के द्वारा लॉन्च किया गया है। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 का भी जिक्र करेंगे। आप सभी को पता होना चाहिए कि इन पुरस्कार प्राप्तकर्ताओं में मध्य प्रदेश के भी होनहार बच्चे शामिल हैं। यूपी के 60 पैराशूट फील्ड को मिला Subhash Chandra Bose disaster management award. देखेंगे कब से इस अवार्ड की शुरुआत होती है और क्या है इस पुरस्कार के बारे में खास। हाल ही में भारत में संयुक्त विशेष बल अभ्यास चक्रवात यानी साइक्लोन अभ्यास साइक्लोन शुरू किया गया है। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है और अगर मैं गलत नहीं हूं तो MPPSC 2022 में सैन्य अभ्यास से क्वेश्चन पूछा गया था। इसके अलावा ग्यारहवां संयुक्त विशेष बल अभ्यास खंजर के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। संयुक्त सैन्य अभ्यास डेजर्ट नाइट किन किन देशों के बीच में ये अभ्यास आयोजित हुए हैं, कौन से एडिशन के थे और कहां आयोजित किए गए हैं, ये तीनों ही बातें हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी महत्वपूर्ण रहने वाली हैं। प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना की शुरुआत हाल ही में की गई है। तीसरा दक्षिण शिखर सम्मेलन की शुरुआत हुई है। एसबीआई और एलआईसी को पछाड़कर जियो ने सबसे मजबूत भारतीय बैंड का खिताब बरकरार रखा है। भारत हांगकांग को पीछे छोड़कर विश्व का चौथा सबसे बड़ा शेयर बाजार बना। साइमा वाजिद को WHO ने दक्षिण पूर्व एशिया का क्षेत्रीय निदेशक नियुक्त किया है। Madhya Pradesh Skoch order of merit award 2023 से सम्मानित भारत का पहला research IIT satellite campus Madhya Pradesh में स्थापित होगा। जीवन रक्षा पदक श्रृंखला के पुरस्कार 2023 हाल ही में राष्ट्रपति महोदया द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा दिए गए हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी के द्वारा साल 2023 के जो खिताब है उनकी भी घोषणा की जा चुकी है। गृह मंत्री अमित शाह ने असम के ब्रेव हार्ट लाचित बारफुकन पुस्तक का विमोचन किया है। चौदहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस हाल ही में मनाया गया, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया। साथ ही साथ इसमें हम लोग ये भी जानेंगे कि 22 से लेकर 31 जनवरी तक के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट नेशनल और इंटरनेशनल डेज हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के हमारे पहले क्वेश्चन के साथ, बिना वक्त जाया किए हुए। आप सभी को करना क्या है, मेरे साथ क्वेश्चन को रीड करते हुए चलना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट की नोट्स बनाते हुए चलना है और इस क्वेश्चन के साथ भारत रत्न के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको मिलने वाली है। कोई भी क्वेश्चन भारत रत्न से बाहर नहीं जाने वाला है। यहाँ पे आपसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है, who has been announced to be awarded Bharat Ratna recently. हाल ही में किसे भारत रत्न प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? आप सभी को पता है बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जननायक कर्पूरी ठाकुर जी को साल 2024 में भारत रत्न दिया गया। तो इसका सही आंसर नो डाउट हमारा होने वाला है option B Karpoori Thakur. News cutting में भी कवर किया गया है। चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं कर्पूरी ठाकुर जी के बारे में, उसके बाद भारत रत्न के बारे में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उसकी चर्चा करेंगे। कर्पूरी ठाकुर जी बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं। आप दो बार बिहार के मुख्यमंत्री रहे हैं, एक बार बिहार के उप मुख्यमंत्री भी रहे हैं। कर्पूरी ठाकुर जी समाजवादी विचारधारा के थे। कर्पूरी ठाकुर जी भारत के पहले ऐसे मुख्यमंत्री थे जिन्होंने अपने राज्य के भीतर पिछड़े और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण की नीति की शुरुआत की थी। तो ध्यान रखिएगा, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री हैं कर्पूरी ठाकुर। कर्पूरी ठाकुर जी भारत रत्न प्राप्त करने वाले उनचासवें व्यक्ति बन गए हैं। वहीं मरणोपरांत इन्हें भारत रत्न दिया गया है। मरणोपरांत भारत रत्न प्राप्त करने वाले कर्पूरी ठाकुर जी सत्रहवें व्यक्ति बन चुके हैं। तो ध्यान रखिएगा, कर्पूरी ठाकुर भारत रत्न प्राप्त करने वाले उनचासवें और मरणोपरांत भारत रत्न प्राप्त करने वाले सत्रहवें व्यक्ति हैं। अगर हम बात करें भारत रत्न के बारे में, भारत रत्न की शुरुआत जो 2 जनवरी 1954 को करी जाती है। आपसे डेट के साथ भी पूछा जा सकता है, आप 1954 बस पढ़ लेते हैं, पता चला चारों ही ऑप्शन में 1954 है, आपको डेट के साथ पूछा, आंसर हो जाएगा 2 जनवरी 1954। पहला पॉइंट जो आपको याद रखना है। दूसरा, किस राष्ट्रपति के द्वारा शुरुआत करी गई थी? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा इस पुरस्कार, इस सम्मान की शुरुआत करी गई थी।
तीसरा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत रत्न किस क्षेत्र में दिया जा सकता है? किसी भी क्षेत्र में दिया जा सकता है, बशर्त ये होना चाहिए उस क्षेत्र में व्यक्ति का असाधारण सेवा या प्रदर्शन या योगदान होना चाहिए। तो तीसरा पॉइंट ये हो गया। तीन पॉइंट हमने कवर कर लिया है। पहला, 2 जनवरी 1954 की शुरुआत होती है। दूसरा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा इस, इस सम्मान की शुरुआत करी गई थी। तीसरा, किसी भी क्षेत्र में दिया जा सकता है, बस शर्त यह है उस व्यक्ति का उस क्षेत्र में असाधारण सेवा, प्रदर्शन और योगदान होना चाहिए। कौन देता है? भारत के राष्ट्रपति देते हैं, लेकिन किसकी सिफारिश पर देंगे? आप सभी को पता है जो राष्ट्रपति है वो नॉमिनल हेड होता है, नाम मात्र का मुखिया होता है। भारत के प्रधानमंत्री के सिफारिश पर राष्ट्रपति इन सम्मान के प्राप्तकर्ताओं की जो सूची है, विजेताओं के नाम की घोषणा करी जाती है। जनरली ये जो सम्मान है, जो चाहे भारत रत्न हो चाहे पद्म अवार्ड हो, उनकी घोषणा रिपब्लिक डे के आसपास की जाती है, 26 जनवरी के आसपास की जाती है, घोषणा हो जाती है, लेकिन देने का काम मार्च और अप्रैल महीने पे राष्ट्रपति भवन में एक समारोह होता है, उस दौरान राष्ट्रपति के द्वारा ये जो सम्मान है दिए जाते हैं। भारत रत्न की अगर हम प्रतीक की बात करें तो भारत रत्न का जो मेडल है कुछ इस तरह दिखता है। इसमें आप देख सकते हैं कुछ एक पत्ते की आकृति, जो पीपल का जैसे पत्ता होता है उस पत्ते की आकृति बनी होती है, बीच में चमकता हुआ सूर्य दिखाई जाता है। यहाँ पे आप देख रहे हैं वो शाइनिंग सन है, चमकता हुआ सूरज है और ये प्लेटिनम का बनाया जाता है। तीसरा, इस चमकते हुए सूरज के नीचे आप देख पाएंगे कि भारत रत्न लिखा हुआ है और ये चांदी से लिखा जाता है। अगर आप इस पदक को मोड़ दें, पीछे की तरफ देखें तो आपको भारत का स्टेट एम्बलम, राज्य चिन्ह देखने को मिलता है और नीचे सत्यमेव जयते लिखा होता है। एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा, ये जो पद्म अवार्ड है या भारत रत्न के जो मेडल है, इनको मिंट यानी ढालने का काम कलकत्ता के अलीनगर मिंट हाउस में किया जाता है। भारत रत्न जब दिया जाता है, जो मेडल है, आपने देखा होगा कि राष्ट्रपति मेडल पहनाते हैं गले में प्राप्तकर्ताओं के, और ये जो गले में पहनाने के लिए जो रिबन होता है वो व्हाइट कलर का होता है। तो इतनी बातें ध्यान रखिएगा, पीपल के पत्ते की आकृति होती है, कॉपर का बना होता है, बीच में शाइनिंग सन होता है, प्लेटिनम का बना हुआ, नीचे चांदी से भारत रत्न लिखा होता है, दूसरी तरफ राजकीय चिन्ह और नीचे सत्यमेव जयते लिखा होता है। पहनाने के लिए व्हाइट रिबन का इसमें प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा इसमें एक सर्टिफिकेट दिया जाता है, ये मेडल दिया जाता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि भारत रत्न प्राप्तकर्ताओं को कितनी मौद्रिक राशि, कितना अमाउंट दिया जाता है, आंसर है जीरो। इसमें किसी भी प्रकार की मौद्रिक राशि नहीं दी जाती, केवल दो ही चीज देंगे, एक तो ये मेडल दिया जाता है, दूसरा एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि एक साल में मैक्सिमम कितने व्यक्तियों को भारत रत्न दे सकते हैं, आंसर हो जाएगा अधिकतम तीन व्यक्तियों को एक साल के भीतर भारत रत्न दिया जा सकता है। इसके अलावा आपको यह भी ध्यान रखना है कि हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जो आर्टिकल 18(1 है वो कहता है कि भारत रत्न उपाधि नहीं है। आप भारत रत्न को उपाधि के तौर पर अपने नाम से पहले प्रीफिक्स या नाम के बाद सफिक्स के रूप में इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। हम इस तरह इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं भारत रत्न सचिन तेंदुलकर। अगर आपको इस्तेमाल करना है तो हमें यूँ कहना होगा भारत रत्न से सम्मानित सचिन तेंदुलकर। तो ध्यान रखिएगा कौन सा आर्टिकल ये कहता है, ये मानता है कि भारत रत्न उपाधि नहीं है आर्टिकल 18 के अकॉर्डिंग। अभी तक कुल कितने राष्ट्रपतियों को भारत रत्न दिया गया? आंसर हो जाएगा छह राष्ट्रपति हैं भारत रत्न से सम्मानित। आपसे छह के छह के नाम पूछे जा सकते हैं। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन 1954 में, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 1955 में, डॉक्टर जाकिर हुसैन 1963 में, वीवी गिरी 1975 में, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम 1998 में, प्रणब मुखर्जी 2019 में। तो छह के नाम आपको ध्यान रखना है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि अभी तक कितनी महिलाओं को भारत भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है। आंसर होगा हमारा पाँच। पहली महिला है इंदिरा गांधी 1971, दूसरी है मदर टेरेसा 1980, तीसरी है अरुणा आसफ अली 1997, चौथी है एम एस सुब्बुलक्ष्मी 1998 और पांचवी है लता मंगेशकर 2001। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत की पहली महिला सिंगर कौन है जिन्हें भारत रत्न दिया गया था, हमारा आंसर हो जाएगा एम एस सुब्बुलक्ष्मी। ध्यान रखिएगा, अधिकतर लोग इस क्वेश्चन का आंसर लता मंगेशकर कर देते हैं, लेकिन नहीं, लता मंगेशकर से पहले एम एस सुब्बुलक्ष्मी को 1998 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। तो भारत रत्न अभी तक कितनी महिलाओं को दिया गया? पाँच। पहली महिला कौन है? इंदिरा गांधी। फिर दूसरा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पहली महिला सिंगर भारत रत्न से सम्मानित होने वाली एम एस सुब्बुलक्ष्मी। उन्नीस बाईस जनवरी 1992 को, 22 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को सुभाष चंद्र बोस के भी नाम की घोषणा की जाती है भारत रत्न के लिए। लेकिन आप सभी को पता है सुभाष चंद्र बोस की जो मृत्यु हुई थी वो रहस्यमय तरीके से हुई थी, हुई भी थी नहीं हुई भी थी कि या नहीं हुई थी, इसमें इसके बारे में भी कोई स्पष्ट जानकारी नहीं है। आजादी के बाद भारत सरकार के द्वारा भी कोई विशेष प्रयास नहीं किए गए थे इस रहस्य से पर्दा उठाने के लिए। इस बात की नाराजगी को लेकर सुभाष चंद्र बोस जी के जो परिवार वाले हैं उन्होंने भारत रत्न लेने से अस्वीकार कर दिया था। तो अब तक एक ही बार ऐसा हुआ है जब भारत रत्न के नाम की घोषणा की गई है, लेकिन उसे वापस ले लिया गया था 1992 में सुभाष चंद्र बोस जी के मामले पे। भारत रत्न से सम्मानित होने वाले पहले खिलाड़ी कौन है? आंसर हो जाएगा सचिन तेंदुलकर। अभी तक के एकमात्र खिलाड़ी भी हैं। भारत रत्न से सम्मानित होने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति भी सचिन तेंदुलकर हैं। सचिन तेंदुलकर जी को जो जिन्हें गॉड ऑफ क्रिकेट भी कहा जाता है, 2014 में भारत रत्न दिया गया था। 2014 में सचिन तेंदुलकर जी की आयु मात्र 40 वर्ष की थी। वहीं अगर आपसे इसका उल्टा क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि भारत रत्न प्राप्त करने वाले अभी तक के ओल्डेस्ट यानी सबसे उम्र दराज पर्सनालिटी कौन है, हमारा आंसर होगा डॉक्टर धोंडो केशव कर्वे। इन्हें साल 1958 में यह सम्मान दिया गया था। जब इन्हें यह सम्मान दिया गया था तब डॉक्टर धोंडो केशव कर्वे की सौवां जन्म शताब्दी जो है, सौवां जन्म समारोह जो है वो मनाया जा रहा था।
भारत रत्न प्राप्त करने वाले पहली गायिका कौन है? आंसर हो जाएगा श्रीमती एम एस सुब्बुलक्ष्मी उन्नीस में। इसके अलावा आप ये भी ध्यान रखिएगा कि धोंडो केशव कर्वे को जब सम्मान दिया गया था भारत रत्न का, तब उनका शताब्दी जन्म जयंती मनाई जा रही थी। इसी तरह हमारे जो कर्पूरी ठाकुर जी हैं उनकी भी शताब्दी जो जन्म समारोह के टाइम पर ही भारत रत्न दिया गया है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए भारत रत्न प्राप्त करने वाले पहले वैज्ञानिक कौन है? सीवी रमन। पहला भारत रत्न तीन लोगों को दिया गया था, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सीवी रमन और सी राजगोपालाचारी, और उन्हीं में से सीवी रमन है। तो पहले वैज्ञानिक बन जाते हैं भारत रत्न प्राप्त करने वाले। अभी तक कितने नॉन इंडियंस को, गैर भारतीय को सम्मान दिया गया? आंसर हो जाएगा दो। पहले गैर भारतीय कौन है भारत रत्न प्राप्त करने वाले? खान अब्दुल गफ्फार खान 1987, जिन्हें सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है, लाल कुर्ती दल इनका संगठन हुआ करता था। दूसरे आ जाएगा नेल्सन मंडेला, जिन्हें साउथ अफ्रीका का गांधी भी कहते हैं, साल 1990 में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। तो दो गैर भारतीय, पहले खान अब्दुल गफ्फार खान 1987, दूसरे नेल्सन मंडेला, आंसर हो जाएगा 1990 में। पहले प्रधानमंत्री जिन्हें भारत रत्न दिया गया जवाहरलाल नेहरू 1955 में। दूसरा क्वेश्चन पूछ लिया जाए, पहली बार मरणोपरांत भारत रत्न किसे दिया गया? लाल बहादुर शास्त्री जी को उन्नीस में। ध्यान रखिएगा, जब भारत रत्न की शुरुआत करी गई थी 1954 में तो मरणोपरांत सम्मान देने का प्रावधान नहीं था, लेकिन 1955 से ही मरणोपरांत सम्मान देने की भी जो है शुरुआत कर, कर दी गई थी। अभी तक मध्य प्रदेश की कितनी हस्तियों को भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है? आंसर हो जाएगा तीन। मध्य प्रदेश की पहली पर्सनालिटी है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जिन्हें साल 1990 का भारत रत्न दिया गया। दूसरी हमारी हैं लता मंगेशकर जी, जिन्हें साल 2001 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। और तीसरे हमारे हैं अटल बिहारी वाजपेयी, जिन्हें साल 2015 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। बीच में 1977 में, यानी जब इमरजेंसी खत्म हुई, जनता पार्टी की सरकार बनी थी, 1977 में भारत रत्न को बीच में रोक दिया गया था। दोबारा 1980 में जब कांग्रेस की सरकार बनती है तो फिर से भारत रत्न की शुरुआत की जाती है। तो ध्यान रखिएगा, बीच में कब से कब तक बंद किया गया? 1977 से लेकर 1980। 1980 में जब भारत रत्न की फिर से शुरुआत की गई थी तो सबसे पहला किसे दिया गया? आंसर हो जाएगा हमारी मदर टेरेसा। साल 2019 में तीन व्यक्तियों को भारत रत्न से सम्मानित किया गया। मैंने पहले ही कहा कि एक साल में मैक्सिमम तीन पर्सनालिटी को ही यह सम्मान दिया जा सकता है। 2019 में तीन व्यक्तियों को दिया गया था। 2019 के बाद साल 2024 में ही सम्मान ये जो भारत रत्न का है वो दिया गया। 2019 के तीन प्राप्तकर्ता कौन-कौन थे? पहले हमारे पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी, दूसरे मशहूर गायक हैं असम के भूपेन हजारिका और तीसरे आ जाएंगे नानाजी देशमुख। ये तीनों ही नाम बहुत महत्वपूर्ण है, प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका और नानाजी देशमुख। उन्नीस में प्रथम भारत रत्न सम्मान किसे दिया गया था? तीन लोगों को। तीनों का ही नाम सी से आ रहा है। सी से कैसे? तो सी राजगोपालाचारी आ जाएँगे, दूसरा आ जाएगा सी सर्वपल्ली राधाकृष्णन आ जाएँगे और तीसरा आ जाएगा हमारा सीवी रमन, सीवी रमन। तो तीन सी ध्यान रखिएगा, थ्री सी। पहला आ जाएगा सी राजगोपालाचारी, दूसरा सी सर्वपल्ली राधाकृष्णन और तीसरा सी आ जाएगा हमारा सीवी रमन। क्लियर होगी इतनी बातें? I hope यहाँ तक भारत रत्न की पूरी कहानी आपके दिमाग में क्लियर हो गई होगी। आपसे अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, पद्मश्री 2024 कलश से सम्मानित ओम प्रकाश शर्मा मध्य प्रदेश के किस जिले से हैं? अब इन क्वेश्चन पे वापस लौटेंगे। अब बात कर लेते हैं डिटेल में पद्म अवार्ड के बारे में। आप सभी को पता है 25 जनवरी को यानी 26 जनवरी की पूर्व संध्या पे पद्म पुरस्कारों की भी घोषणा करी जाती है। कितने पद्म पुरस्कार टोटल दिए गए? आंसर हो जाता है 132। अब कुछ कहानी मेरे साथ नोट करिएगा और समझने की कोशिश करिएगा। 1954 में भारत रत्न के भारत रत्न के साथ ही एक और पुरस्कारों की घोषणा या शुरुआत की जाती है। कौन से वो सम्मान है, ध्यान समझिएगा। 1954 में एक नागरिक सम्मान है जिसकी है, जिसका नाम है भारत रत्न, जिसकी चर्चा हाल ही में हम लोगों ने कंप्लीट की। और दूसरा जो सम्मान है वो शुरू किया गया था पद्म विभूषण। अब आप कहेंगे सर क्या पद्म विभूषण बस की शुरुआत करी गई थी, पद्म भूषण और पद्मश्री नहीं शुरू किए गए थे 1954? तो उसका आंसर आपको मिल जाएगा, पहले ध्यान समझिएगा। 1954 में जब पद्म विभूषण की शुरुआत करी गई थी तो ये तीन वर्ग में दिया जाता था। इन्हें बोला भी ऐसा जाता था, पद्म विभूषण वर्ग एक, पद्म विभूषण वर्ग दो और पद्म विभूषण वर्ग तीन, यानी अलग से ये कैटेगराइज थे। नाम इनका सबका पद्म विभूषण ही था। 1955 में अगले साल ही इनका नॉमेनक्लेचर कर दिया जाता है। जो पद्म विभूषण वर्ग एक था इसे पद्म विभूषण ही रहने दिया गया, वहीं पद्म विभूषण क्लास टू वर्ग दो को पद्म भूषण कर दिया गया और वर्ग तीन का नाम पद्मश्री कर दिया गया। तो भारत में एट प्रेजेंट चार सिविलियन ऑनर है, चार सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। सबसे सर्वोच्च है कौन सा भैया? पहले नंबर पे भारत रत्न, दूसरे नंबर पे पद्म विभूषण, तीसरे नंबर पे पद्म भूषण और चौथे नंबर पे पद्मश्री आता है। क्लियर होगी इतनी बातें? अब ध्यान समझिएगा, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री तीनों ही सम्मान को मिलाकर पद्म अवार्ड कहा जाता है। इस साल अगर हम बात करें 2024 की तो टोटल 132 पद्म अवार्ड दिए गए। अगर मैंने पद्म अवार्ड कहा तो उसमें पद्म विभूषण भी, पद्म भूषण भी और पद्मश्री तीनों ही शामिल है। इन 132 पद्म अवार्ड में हमारे पास पाँच पद्म विभूषण आते हैं, यानी ये पाँच दिए गए हैं साल 2024 में। दूसरा हमारे पास 17 पद्म विभूषण भूषण आते हैं, तो ये है हमारे पास 17, और 110 हमारे पास पद्मश्री आते हैं, यानी ये वाले जो हैं साल 2024 में 110 दिए गए। क्या साल 2024 में मध्य प्रदेश की किसी पर्सनालिटी को पद्म विभूषण मिला? आंसर है नहीं। क्या किसी मध्य प्रदेश की पर्सनालिटी को पद्म भूषण मिला? आंसर है नहीं। लेकिन मध्य प्रदेश की चार ऐसी पर्सनालिटी हैं जिन्हें पद्मश्री दिया गया है। वो चारों के नाम हमें बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, जिनकी चर्चा हम आने वाले आने वाले स्लाइड्स में करेंगे। अब यहाँ पे हमारे पास दो काम है।
पहला काम यह है कि हमारे एग्जाम में इन पांच का नाम पूछा जा सकता है जिन्हें पद्म विभूषण दिया गया। पद्म भूषण सत्रह को दिया गया, सत्रह का नाम याद रख पाना उतना जो है फायदेमंद नहीं है, लेकिन हाँ दो चार पद्म भूषण जो है इंपॉर्टेंट जो है उनके नाम हमें याद रखना होगा। वहीं पद्मश्री की बात करें तो दो चार पद्मश्री हमें याद रखना है, लेकिन मध्य प्रदेश की चारों हस्तियों के बारे में हमें डिटेल में पता होना चाहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं पद्म अवार्ड के बारे में। 25 जनवरी 2024 को घोषणा की जाती है। इस साल 132 पद्म अवार्ड की घोषणा की गई, जिसमें पांच पद्म विभूषण, इसके अलावा सत्रह पद्म भूषण और 110 पद्मश्री थे। मध्य प्रदेश की कितनी हस्तियों को पद्मश्री मिला? आंसर है चार। पद्म विभूषण नहीं मिला, पद्म भूषण नहीं मिला, चार पद्मश्री मिलते हैं। अब ध्यान समझिएगा, इन पद्म अवार्ड भारत रत्न पुरस्कार की जो सम्मान की जो घोषणा है वो रिपब्लिक डे के आसपास की जाती है, 26 जनवरी के आसपास, जनरली 24-25 जनवरी को इन सम्मानों की घोषणा की जाती है। लेकिन दिए कब जाते हैं? मार्च अप्रैल में राष्ट्रपति भवन में एक सेरेमनी होती है और उसी समारोह के दौरान इन सम्मान को राष्ट्रपति द्वारा दिया जाता है। इस बार 30 महिलाएं हैं, ध्यान रखिएगा, पद्म, पद्म अवार्ड में 30 महिलाएं शामिल हैं, पूछा जा सकता है। 9 मरणोपरांत सम्मान भी शामिल है, यानी 9 व्यक्तियों को मरने के बाद आफ्टर डेथ उनको ये जो है सम्मान दिया गया है पोस्टमसली, और 8 विदेशी या एनआरआई हैं जिन्हें सम्मान दिया गया। तो कितनी महिलाएं शामिल हैं 2024 पद्म अवार्ड में 30, कितनों को मरणोपरांत दिया गया? आंसर है 9, और कितने विदेशी एनआरआई शामिल है? आंसर हो जाएगा हमारा 8। अब पद्म विभूषण 2024 से 5 कौन-कौन से वो नाम है, बहुत अच्छे से याद होना चाहिए, मेरे साथ याद करने की कोशिश करिएगा क्लास के भीतर ही। श्रीमती विजया माला बाली, जिन्हें कला के क्षेत्र में दिया गया है, और ये कहां से रहने, कहां की रहने वाली हैं, किस राज्य की रेसिडेंसी, ये भी पूछा जा सकता है। आंसर हो जाएगा हमारा तमिलनाडु। तो पहला नाम हो गया विजया माला बाली। दूसरा नाम फिल्म एक्टर आप सभी को पता है चिरंजीवी, कला के क्षेत्र में आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते हैं। तो दो नाम हमारे पास हो गए हैं, विजया माला बाली, दूसरा नाम हो गया चिरंजीवी। तीसरा उपराष्ट्रपति भूतपूर्व एम वेंकैया नायडू, सार्वजनिक कार्य के क्षेत्र में दिया गया है आंध्र प्रदेश। चौथा विंदेश्वर पाठक, बहुत इंपॉर्टेंट है, मरणोपरांत दिया गया है, पोस्टमसली दिया गया है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इनमें से किस व्यक्ति को मरणोपरांत 2024 पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है? विंदेश्वर पाठक, और यही विंदेश्वर पाठक हैं जिन्होंने सुलभ इंटरनेशनल जो है उसकी स्थापना करी। सामाजिक कार्य के लिए बिहार से बिलोंग करते हैं। श्रीमती पद्मा सुब्रमण्यम कला के क्षेत्र से दिया गया है, तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं। ये पांच नाम विजयामाला बाली, चिरंजीवी, एम वेंकैया नायडू, बिंदेश्वर पाठक और पद्मा सुब्रमण्यम, इन पांचों का नाम बहुत अच्छे से राज्य और कैटेगरी के साथ याद होना चाहिए। ये पांचों की फोटो है। अगर आपसे पूछा जाए पद्म भूषण, तो टोटल 17 पद्म भूषण दिए गए साल 2024 में, जिनमें से आपको एम फातिमा बीबी के बारे में याद रखना है, सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज है, मरणोपरांत सार्वजनिक कार्य के लिए दिया गया, केरल से बिलोंग करते हैं। फिल्म एक्टर मिथुन चक्रवर्ती को भी पद्म भूषण दिया गया, ध्यान रखिएगा। आपसे सीधा पूछा जाएगा एम फातिमा बीबी को कौन सा पद्म अवार्ड दिया गया, क्या पद्म विभूषण दिया गया? नहीं।
पद्म भूषण दिया गया। मिथुन चक्रवर्ती को पद्म भूषण दिया, पद्म भूषण दिया गया, पश्चिम बंगाल से बिलोंग करते हैं। इसके अलावा आपको ये वाला नाम बहुत अच्छे से याद होना चाहिए। नाम क्या है? यंग लियो, ताइवान से बिलोंग करते हैं और एक बहुत बड़ी, वर्ल्ड की सबसे बड़ी अगर मैं कहूं सेमी कंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग, जो सेमी कंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग जो है, चिप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है फॉक्सकॉन, उसके ये क्या है फाउंडर। तो ध्यान रखिएगा यंग लियू कहाँ के हैं? ताइवान के हैं। ट्रेड और इंडस्ट्री की कैटेगरी से पद्म भूषण दिया गया है। फॉक्सकॉन जो सेमीकंडक्टर चिप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसके फाउंडर हैं। तो ये नाम ध्यान रखिएगा, फातिमा बीबी, मिथुन चक्रवर्ती और यंग लियू, ये तीन, सत्रह में से कम से कम तीन आपको पता होना ही चाहिए। पद्मश्री 2024 आपको पार्वती बरुआ जी के बारे में पता होना चाहिए, देश की पहली महिला महावत हैं। पद्मश्री दिया गया है सामाजिक कार्य के लिए, कहां से बिलोंग करते हैं? असम से। रोहन बोपन्ना के बारे में पता होना ही चाहिए क्योंकि हाल ही में ये वर्ल्ड के नंबर वन टेनिस प्लेयर बन गए थे। रोहन बोपन्ना खेल टेनिस के लिए इन्हें सम्मान दिया गया है, कर्नाटक से बिलोंग करते हैं। जोशना चिनप्पा के बारे में भी आप सभी को पता होना चाहिए, खेल के क्षेत्र में ये सम्मान दिया जाता है स्क्वैश के लिए तमिलनाडु से। तो पहला नाम पार्वती बरुआ, दूसरा नाम रोहन बोपन्ना, तीसरा नाम जोशना चिनप्पा के बारे में पता होना चाहिए। मध्य प्रदेश की कितनी पर्सनालिटी को पद्म विभूषण दिया गया? जीरो नहीं मिला। कितने पद्म भूषण मिला? जीरो नहीं मिला। पद्मश्री मिला है देश भर में कितने पद्मश्री? 110। उनमें से मध्य प्रदेश को कितने पद्मश्री? आंसर हो जाएगा चार। अब वो चार कौन कौन से हैं, चारों के बारे में आपको पता होना चाहिए। पहला नाम आता है ओम प्रकाश शर्मा, पद्मश्री कला के क्षेत्र में। कैटेगरी भी पता होना चाहिए क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मध्य प्रदेश की किस पर्सनालिटी को साहित्य और शिक्षा की श्रेणी में पद्मश्री 2024 से सम्मानित किया गया है, भगवती लाल राजपुरोहित। तो पहला नाम हमारे पास ओम प्रकाश शर्मा, पद्मश्री कला की कैटेगरी में। दूसरा कालू राम बामनिया, पद्मश्री कला के क्षेत्र में। तो कला की कैटेगरी, आर्ट की कैटेगरी में कितने पद्मश्री मध्य प्रदेश को? दो, ओम प्रकाश शर्मा, कालू राम बामनिया। तीसरा नाम आता है सत्यन सिंह लोहिया, पद्मश्री खेल के लिए दिया गया है। चौथा भगवती लाल राजपुरोहित, पद्मश्री साहित्य और शिक्षा के लिए। अगर हम बात करें सत्यन सिंह लोहिया के बारे में तो ये पैरा स्विमर हैं, बहुत फेमस पैरा स्विमर है, इनके नाम पे कई वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है। इंग्लिश चैनल पार करने वाले एशिया के पहले पैरा तैराक भी हैं। मध्य प्रदेश के भिंड जिले से बिलोंग करते हैं। तो ध्यान रखिएगा सत्येंद्र सिंह लोहिया पैरा स्विमर हैं, भिंड जिले से बिलोंग करते हैं, इंग्लिश चैनल तैर कर पार करने वाले एशिया के पहले पैरा स्विमर हैं। दूसरा पूछा जाए ओम प्रकाश शर्मा, ये मध्य प्रदेश के उज्जैन जिले से बिलोंग करते हैं, कला के क्षेत्र से इन्हें पद्मश्री 2024 से सम्मानित किया गया है। माच गायन शैली, आप सभी को पता है माच मध्य प्रदेश का राजकीय नाट्य है और माच को गायन शैली के साथ संरक्षित करने का काम ओम प्रकाश शर्मा जी ने किया। तो पहला पॉइंट उज्जैन, दूसरा पॉइंट आर्ट, तीसरा पद्मश्री 2024 और चौथा माच गायन शैली के संरक्षण में इन्होंने काम किया। तो पहले व्यक्ति हैं सत्येंद्र सिंह लोहिया, दूसरे व्यक्ति हैं ओम प्रकाश शर्मा, तीसरे हैं डॉक्टर भगवती लाल राजपुरोहित। डॉक्टर भगवती लाल राजपुरोहित का जन्म मध्य प्रदेश के धार जिले में हुआ था, लेकिन उज्जैन में संदीपनी महाविद्यालय है, वहां पे प्रोफेसर रह चुके हैं, तो लंबे टाइम से उज्जैन में ही रहे। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए डॉक्टर भगवती लाल राजपुरोहित कहाँ के हैं, तो आपको उज्जैन जिला ही आंसर करना है, लेकिन जन्म इनका धार में हुआ था, प्रोफेसर रहे हैं। इन्होंने साहित्य में काफी उल्लेखनीय योगदान दिया है। मालवी बोली में कई सारे साहित्य का इन्होंने सृजन किया है। तो साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में भगवती लाल राजपुरोहित को पद्मश्री 2024 के लिए चुना गया है। कालू राम बामनिया ये फोक सिंगर हैं, लोक गायक हैं, देवास जिले से बिलोंग करते हैं। मालवी भजन और कबीर गायन को इन्होंने विश्व स्तर पर ख्याति प्राप्त दिलाई है और इसी के लिए इन्हें पद्मश्री 2024 के लिए चुना गया। तो नाम पहला कालू राम बामनिया किस जिले से हैं? आंसर हो जाएगा देवास। फिर तीसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि मालवी भजन के लिए इन्हें पद्मश्री 2024 यानी आर्ट के लिए इन्हें चुना गया। तो चार नाम, चारों नाम एक बार फिर से देख लीजिए। सत्येंद्र सी ओम प्रकाश शर्मा उज्जैन कला पद्मश्री, कालू राम बामनिया देवास कला पद्मश्री, सत्येंद्र सिंह लोहिया भिंड खेल पैरा स्विमर हैं, भगवती लाल राजपुरोहित धार में जन्म हुआ, उज्जैन में प्रोफेसर रहे हैं, साहित्य और शिक्षा के लिए 2024 पद्मश्री। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए पद्मश्री 2024 साहित्य से सम्मानित भगवती लाल राजपुरोहित मध्य प्रदेश के किस जिले से हैं? भगवती लाल राजपुरोहित जन्म धार, लंबे टाइम से कहां रह रहे हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उज्जैन। मध्य प्रदेश की किस हस्ती को साहित्य के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान हेतु पद्मश्री 2024 से सम्मानित किया गया है? Option A Bhagwati Lal Rajpurohit. Padmashri 2024 से सम्मानित कालू राम बामनिया मध्य प्रदेश के किस जिले से हैं? आंसर हो जाएगा देवास। और मालवी भजन कबीर गायन को इन्होंने विश्व स्तर पर ख्याति दिलाई है। फिर अगला अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए पद्मश्री 2024 से सम्मानित पैरा स्विमर सत्येंद्र सिंह लोहिया मध्य प्रदेश के किस जिले से हैं? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भिंड। चलिए बढ़ते हैं अब हमारे अगले सवाल की तरफ। यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, निम्न में से किसे मरणोपरांत पद्म विभूषण 2024 से सम्मानित किया गया है? कितने पद्म विभूषण? पांच। मरणोपरांत किसे दिया गया है? बिंदेश्वर पाठक, बिहार से बिलोंग करते थे मन, और इन्हें इन्हें सुलभ इंटरनेशनल का फाउंडर, ये सुलभ इंटरनेशनल के फाउंडर हैं। पांचों नाम एक बार फिर से देख लेना है। विजया माला बाली, चिरंजीवी, एम वेंकैया नायडू, बिंदेश्वर पाठक, पद्मा सुब्रमण्यम। ध्यान रखिएगा पांचों के पांचों नाम आपको याद होने ही चाहिए। फॉक्सकॉन कंपनी के संस्थापक कौन है जिन्हें पद्म भूषण दिया गया? यंग लियो को। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह 2024 की थीम क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन पर वापस लौटेंगे। आप सभी को पता है 31 दिसंबर 1929, 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को कांग्रेस का रावी नदी के तट पर लाहौर अधिवेशन होता है। जवाहरलाल नेहरू के द्वारा अध्यक्षता की गई थी लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस की, और इसी अधिवेशन पर यह निर्णय लिया गया कि हर साल 26 जनवरी को हम स्वाधीनता दिवस मनाएंगे। चूंकि हमें स्वाधीनता आजादी 15 अगस्त को मिल गई, 26 जनवरी का महत्व बरकरार रहे, यही कारण है कि 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू किया गया। संविधान बनकर तैयार हो गया था 26 नवंबर को, लेकिन लागू किया गया इस दिन को याद करने के लिए 26 जनवरी को। तो ध्यान रखिएगा, अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि भारत ने पहला स्वाधीनता दिवस कब मनाया था, तो 26 जनवरी 1930। उसी दिन की याद में 26 जनवरी 1950 को हमने संविधान लागू किया गया। 26 जनवरी 1950 को पहला रिपब्लिक डे सेलिब्रेट किया गया था। इस साल पचहत्तरवां, ये एडिशन भी पूछा जा सकता है कि कौन सा रिपब्लिक डे था। पचहत्तरवां हमने गणतंत्र दिवस मनाया। मुख्य अतिथि कौन थे? तो फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन। और ध्यान रखिएगा, ये पहली बार नहीं है जब फ्रांस के राष्ट्राध्यक्ष हेड, हेड ऑफ स्टेट भारत के रिपब्लिक डे परेड के चीफ गेस्ट थे। इसके पहले भी 1980, अंठानवे, 2008 और 2016 में फ्रांस के राष्ट्रपति भारत के गणतंत्र दिवस समारोह की अध्यक्षता कर चुके हैं। इमैनुअल मैक्रॉन गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि बनने वाले जो है फ्रांस के, अगर मैं बात करूं तो पांचवें राष्ट्रपति हैं। लेकिन छह बार फ्रांस के अतिथियों को हमने मुख्य अतिथि बनाया है। सर वो कैसे? अभी तो ये चार बार आप बता रहे हैं कि पहली बार फ्रांस के राष्ट्रपति 1980 में आए, अंठानवे में आए, 2008 में आए और 2016 में आए। जी बिल्कुल सही है, लेकिन एक साल और है 1976। 1976 में भी हमने फ्रांस के प्रधानमंत्री जिनका नाम था जैक्स सिरास, सिराक, उनको रिपब्लिक डे का चीफ गेस्ट बनाया था। यानी इसके पहले 1980, अंठानवे, 2008 और 2016 में फ्रांस के राष्ट्रपति थे। 1976 में फ्रांस के प्रधानमंत्री थे, चीफ गेस्ट बनने वाले रिपब्लिक डे के। और इस बार पांचवें राष्ट्रपति कौन है? ओवरऑल छठे जो है, छठे मुखिया हैं फ्रांस के, लेकिन पांचवें राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रॉन। थीम क्या थी? विकसित भारत और भारत लोकतंत्र की मातृका इस बार की थीम थी। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2024 में पहली बार ऐसा हुआ है जब महिलाओं की ट्राई सर्विस ग्रुप यानी महिला थल सेना, महिलाओं की जल सेना और महिलाओं की नौसेना की टुकड़ी ने, जिन्हें तीनों को मिलाकर, तीनों जल, थल और वायु, तीनों को मिलाकर ट्राई सर्विस कहा जाता है, पहली बार महिलाओं की ट्राई सर्विस ग्रुप ने जो परेड है उसमें पार्टिसिपेट किया था। इसके अलावा 1500 किसानों को 1500 किसानों को अतिथि के रूप में इनवाइट किया गया था पूरे के पूरे समारोह में। फ्रांस के भी परेड ने, फ्रांस के भी जो है सैनिकों ने इसमें परेड में हिस्सा लिया। इतनी बातें आपको कम से कम ध्यान रखना है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि पहला जो रिपब्लिक डे था, गणतंत्र दिवस था, उसके मुख्य अतिथि कौन थे? इस बार के तो इमैनुअल मैक्रॉन थे। पहला 26 जनवरी 1950 के चीफ गेस्ट कौन थे? इंडोनेशिया के भूतपूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर सुकर्णो थे। तो इतनी बातें आपको कम से कम ध्यान रखना है। साथ ही साथ ये भी पता होगा कि मध्य प्रदेश की झांकियों को भी इस बार परेड में दर्शाया गया था। टोटल 30 झांकी जो है कर्तव्य पथ पर इस बार दर्शाई गई और 30 झांकी में एक हमारी मध्य प्रदेश की भी झांकी थी। अब आपसे पूछा जा सकता है कि मध्य प्रदेश की झांकी में क्या-क्या खास था। तो पहला पॉइंट ध्यान रखिएगा, ये जो आपको झांकी के सबसे आगे ये जो आपको फाइटर जो है पायलट देख रहे हैं, इनका नाम है अवनी चतुर्वेदी। तो ध्यान रखिएगा, अवनी चतुर्वेदी देश की पहली महिला फाइटर पायलट हैं, मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं और मध्य प्रदेश में कहां से? रीवा से। इनको सबसे आगे दिखाया गया। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है Lahari Bai, millet woman of India कहते हैं लहरी बाई। लहरी बाई मध्य प्रदेश के डिंडौरी जिले से बिलोंग करती हैं, ये ध्यान रखिएगा। दूसरा बैगा ट्राइब, तो एक तो सबसे आगे अवनी चतुर्वेदी रीवा जिले की दिखाई गई थी, देश की पहली महिला फाइटर पायलट। दूसरी लहरी बाई को दर्शाया गया था। तीसरी अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको दुर्गा बाई व्याम को दिखाया गया था। दुर्गा बाई व्याम मध्य प्रदेश के मंडला जिले से बिलोंग करती हैं, बैगा ट्राइब से भी हैं। पद्मश्री 2022 से इन्हें सम्मानित किया गया था। अवनी चतुर्वेदी, फिर डिंडौरी की लहरी बाई, दुर्गाबाई व्याम। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो कुछ महिला नृत्यकारों को भी यहाँ पे दिखाया गया है। ये महिला नृत्यकार मालवा अंचल की संस्कृति को प्रदर्शित कर रही थी, साथ ही साथ ये मटकी डांस कर रही थी। आपको सभी को पता होगा कि मालवा के रजवाड़ी, आड़ा खड़ा, डंडा और मटकी, ये चार इंपॉर्टेंट फोक डांसेस हैं। तो मालवा अंचल की संस्कृति को दर्शाते हुए ये महिलाएं मटकी नृत्य कर रही थी। अवनी चतुर्वेदी डिंडौरी की बैगा ट्राइब की Lahari Bai, millet women of India, Gond painter Durgabai Vyam, इनको दर्शाया गया। ध्यान रखिएगा, दुर्गाबाई व्याम गोंड से बिलोंग करती हैं, लहरी बाई बैगा से बिलोंग करती हैं, अवनी चतुर्वेदी रीवा से बिलोंग करती हैं। तो ये रही खास बात मध्य प्रदेश की झांकी के बारे में। मध्य प्रदेश की झांकी की अगर आपसे पूछ लिया जाए थीम क्या थी, आत्मनिर्भर नारी विकास का मंत्र। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं लिखा हुआ है सेल्फ रिलायंट वुमेन मंत्र ऑफ विकास। ये मध्य प्रदेश की झांकी की थीम थी। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। साथ ही साथ इस झांकी में, मध्य प्रदेश की झांकी में चंदेरी, मैसूरी और बाघ प्रिंट की साड़ियों को भी दर्शाया गया था। तो क्या क्या दर्शाया एक बार फिर ध्यान समझिए। थीम क्या थी? सेल्फ रिलायंट वुमन मंत्र ऑफ विकास। सबसे आगे अवनी चतुर्वेदी, फिर डिंडौरी की बैगा ट्राइब की लहरी बाई, दुर्गाबाई व्याम मंडला की गोंड पेंटर हैं। मालवा अंचल के मटकी नृत्य को दर्शाते हुए महिलाएं नृत्य भी कर रही थी। क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में मध्य प्रदेश की झांकी में निम्न में से किसे दर्शाया गया? दुर्गाबाई को भी दर्शाया गया, अवनी चतुर्वेदी को भी, लहरी बाई को भी, डी हमारा आंसर आ जाएगा उपरोक्त सभी। इसके अलावा मालवांचल की संस्कृति मटकी नृत्य को भी, चंदेरी, महेश्वरी और बाघ प्रिंट की साड़ी को भी दर्शाया गया। यहाँ पे हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह 2024 की थीम क्या है? हमारा आंसर हो जाएगा विकसित भारत, भारत लोकतंत्र की मातृका। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। यहाँ पे हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, 26 जनवरी 2024 को निम्न में से किसके द्वारा हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान लॉन्च किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है, इस क्वेश्चन पर वापस लौटेंगे। तारीख है 26 जनवरी 2024, गणतंत्र दिवस, और इसी दौरान हमारे उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी के द्वारा एक अभियान की शुरुआत की जाती है। इस अभियान का नाम है हमारा संविधान हमारा सम्मान। नाम से क्लियर है कि इस अभियान का उद्देश्य है कि हमारे देश के जो नागरिक हैं उन नागरिकों में संविधान के प्रति जागरूकता लाना, उनके अधिकार और कर्तव्य के प्रति उन्हें जागरूक करना, संविधान के प्रति समझ विकसित करना इस जो है अभियान का उद्देश्य है। साल भर ये चलने वाला है। इसकी जो टेन्योर है, अवधि है, एक साल है। किसने लॉन्च किया? जगदीप धनखड़। नोडल कौन सा मंत्रालय इसे संचालित करेगा? कानून और न्याय मंत्रालय। एक बार फिर ध्यान समझिएगा, अभियान का नाम है हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान। कब लॉन्च हुआ? 26 जनवरी 2024। किसने लॉन्च किया? उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी के द्वारा। कितनी अवधि है? एक साल की है। कौन चलाएगा इस अभियान को? तो हमारा नोडल है कानून और न्याय मंत्रालय। उद्देश्य क्या है? देश के नागरिकों में संविधान के प्रति समझ को विकसित करना। क्वेश्चन है, हमारा संविधान हमारा सम्मान campaign has been launched by which of the following on 26 January 2024। हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। मध्य प्रदेश के कितने बच्चों को पद्मश्री प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? न्यूज कटिंग भी आप देख सकते हैं। अब ध्यान समझिएगा, 1990s में 1990 के दशक में दो पुरस्कारों की शुरुआत की गई थी। एक पुरस्कार का नाम था राष्ट्रीय बाल पुरस्कार, दूसरे पुरस्कार का नाम था प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार। प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार दोनों को मर्ज कर दिया जाता है 2019 में और पुरस्कार का नाम किया गया प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार। मैंने क्या कहा था बांस दी, 1990 के दशक में दो पुरस्कारों की शुरुआत करी गई थी, बालश्री पुरस्कार और प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार। साल 2019 में दोनों पुरस्कारों को मर्ज कर दिया गया और एक पुरस्कार बनाया गया, नाम रखा गया प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार। हर साल रिपब्लिक डे के आसपास इन पुरस्कारों की घोषणा की जाती है। तारीख तारीख आती है 22 जनवरी 2024, जब पूरा देश राममय था। इसी दिन दिल्ली में विज्ञान भवन में कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में राष्ट्रपति महोदया द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा देश के 19 बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। खास बात यह है कि देश भर के 19 बच्चों में मध्य प्रदेश का भी एक होनहार बच्चा है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि मध्य प्रदेश के कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 से राष्ट्रपति ने सम्मानित किया है? आंसर हो जाएगा एक है मध्य प्रदेश से। देश भर में कितने हैं? तो उन्नीस है। मध्य प्रदेश एक होनहार बच्चे का नाम क्या है? अवनीश तिवारी। तो पूछा जा सकता है अवनीश तिवारी कहाँ के हैं? आंसर हो जाएगा इंदौर। अवनीश तिवारी को किस क्षेत्र के लिए ये पुरस्कार दिया गया? सामाजिक सेवा के क्षेत्र के लिए पुरस्कार दिया गया। क्लियर होगी इतनी बातें। अब दो तीन बातें और ध्यान समझिएगा। अवनीश तिवारी कोई आम बच्चा नहीं है, ये डाउन सिंड्रोम से पीड़ित बच्चा है। सर ये डाउन सिंड्रोम क्या है? एक प्रकार की बीमारी है, लेकिन कैसी बीमारी है? जेनेटिक बीमारी है, आनुवांशिक बीमारी है। और आनुवांशिक बीमारी में भी कौन सी कैटेगरी की बीमारी है? जेनेटिक बीमारी। ये जो आनुवांशिक बीमारी है डाउन सिंड्रोम, ये क्रोमोसोमल डिसऑर्डर बीमारी है। अगर मैं एक शब्द में कहूं कि डाउन सिंड्रोम से पीड़ित है अवनीश तिवारी, नौ वर्ष के बच्चे हैं। ये जो डाउन सिंड्रोम है जेनेटिक क्रोमोसोम डिसऑर्डर है, इसके बारे में भी हम आगे चर्चा करेंगे। लेकिन अवनीश तिवारी के बारे में पहला पॉइंट इंदौर के हैं, दूसरा पॉइंट डाउन सिंड्रोम से पीड़ित हैं। डाउन सिंड्रोम क्या है? एक प्रकार की क्रोमोसोमल जेनेटिक डिसऑर्डर है, इंदौर शहर से बिलोंग करते हैं। इनके पिता का नाम है आदित्य तिवारी, लेकिन ये आदित्य तिवारी जो है अवनीश तिवारी के बायोलॉजिकल फादर नहीं है। आदित्य तिवारी इंदौर शहर के जो है, उन्होंने अवनीश तिवारी को गोद लिया था जब अवनीश केवल एक साल के थे। जब अवनीश तिवारी के वास्तविक पेरेंट, बायोलॉजिकल पेरेंट को पता चला कि अवनीश जो है वो जेनेटिक डिसऑर्डर से पीड़ित हैं, तो इन्होंने अनाथ आश्रम में अवनीश को छोड़ दिया और वहीं से अवनीश को एक साल के जब थे तो आदित्य तिवारी ने गोद लिया। तो ध्यान रखिएगा, अवनीश तिवारी प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार प्राप्त करने वाले सबसे कम उम्र के अवार्डी भी बन चुके हैं, केवल नौ वर्ष के हैं और उन्हें राष्ट्रीय पुरस्कार मिलने वाला ये दूसरा पुरस्कार है। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से पहले उन्हें सर्वश्रेष्ठ दिव्यांग बाल पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। अवनीश तिवारी के नाम में चार वर्ल्ड रिकॉर्ड भी हैं। जब ये मात्र सात साल की उम्र में थे, जो डिसऑर्डर डाउन सिंड्रोम डिसऑर्डर से पीड़ित थे, 19 अप्रैल 2021 को अपने पिता के साथ इन्होंने माउंट एवरेस्ट की भी चढ़ाई की थी। तो ध्यान रखिएगा कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दिया गया? 19 बच्चों को। मध्य प्रदेश से कितने हैं भैया? एक है। नाम क्या है? अवनीश तिवारी। पिता का नाम क्या है? आदित्य तिवारी। कहाँ के हैं? इंदौर के हैं। किस कैटेगरी के लिए दिया गया ये भी ध्यान रखिएगा, समाज सेवा। नौ वर्ष के हैं। इस प्रकार प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार प्राप्त करने वाले सबसे कम उम्र के अवार्डी बन गए हैं। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार पाने के बाद जो है अवनीश तिवारी के बाद दो राष्ट्रीय पुरस्कार हो गए। इसके पहले सर्वश्रेष्ठ दिव्यांग बाल पुरस्कार भी नहीं दिया गया था। किस बीमारी से पीड़ित है? डाउन सिंड्रोम। डाउन सिंड्रोम क्या है? एक प्रकार का जेनेटिक क्रोमोसोमल डिसऑर्डर है। इंदौर से बिलोंग करते हैं। चार वर्ल्ड रिकॉर्ड इनके नाम ऑलरेडी दर्ज है। 19 अप्रैल 2021 को अपने पिता आदित्य तिवारी के साथ ये माउंट एवरेस्ट को भी फतेह कर चुके हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं कि आखिरकार ये जो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार है वो कितने कैटेगरीज में दिया जाता है। ध्यान रखिएगा, पांच से लेकर अठारह वर्ष की उम्र के बच्चों को ब्रेवरी, बहादुरी, कला और संस्कृति, art and culture, environment, innovation, science and technology, social service के लिए ये पुरस्कार जो है सम्मान दिया जाता है। अब ध्यान से समझिएगा, समझिएगा डाउन सिंड्रोम आखिरकार होता क्या है। आप सभी को पता होगा कि इंसान में 23 जोड़े क्रोमोसोम है। ये 23 जोड़े आपको दिख रहे हैं, पहला जोड़ा, दूसरा जोड़ा, तीसरा जोड़ा, चौथा जोड़ा, ऐसे 23 जोड़े गुणसूत्र होते हैं। इन 23 जोड़े में जो 21वें नंबर का गुणसूत्र है इसी में खराबी आ जाती है, जिसके कारण ये डाउन सिंड्रोम होता है। एक्चुअली में होता क्या है, एक जोड़े में दो ही गुणसूत्र होते हैं, लेकिन डाउन सिंड्रोम में एक जोड़े में तीसरा गुणसूत्र भी बन जाता है। इसलिए ये जो बच्चा है, जो पीड़ित बच्चा है, उसमें बौद्धिक और शारीरिक विकलांगता आ जाती है। क्योंकि ये 21 नंबर के क्रोमोसोम 3 हो जाते हैं, इसलिए डाउन सिंड्रोम को एक और नाम से जाना जाता है ट्राइसोमी 21। तो ध्यान रखिएगा, डाउन सिंड्रोम को किस नाम से जानते हैं, ट्राइसोमी 21। क्यों होता है? क्योंकि जो क्रोमोसोम जोड़ा 21 है उसमें दो की जगह तीन क्रोमोसोम बन जाते हैं। होता क्या है, इससे बच्चे का बौद्धिक और मानसिक विकास नहीं हो पाता, बौद्धिक और मानसिक विकलांगता आ जाती है। इस बीमारी के जागरूकता फैलाने के लिए, इस बीमारी के प्रति जागरूकता के लिए हर साल 21 मार्च को जो है डाउन सिंड्रोम दिवस मनाया जाता है। क्लियर होगी इतनी बातें। इस तरह इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, मध्य प्रदेश के कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? आंसर हो जाएगा एक, अवनीश तिवारी, समाज सेवा, इंदौर, सबसे कम उम्र के अवार्डी, डाउन सिंड्रोम से पीड़ित। डाउन सिंड्रोम एक जेनेटिक क्रोमोसोमल डिसऑर्डर है। क्रोमोसोम जोड़ा 21 में दो की जगह तीन क्रोमोसोम बन जाते हैं। शारीरिक और मानसिक विकलांगता होती है इस बीमारी में। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। यह है अवनीश तिवारी और उनके पिता आदित्य तिवारी। यहाँ पे पूछा गया है, अच्छा एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा, अब तक मध्य प्रदेश के कितने व्यक्तियों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दिया जा चुका है। 2019 से इस पुरस्कार की शुरुआत होती है। 2019 से लेकर 2024 तक अब तक मध्य प्रदेश के 10 बच्चों को ये पुरस्कार दिया गया। अब 10 के 10 के नाम मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है केवल 3-4 नाम। 2022 का नाम ध्यान रखिएगा, आवी शर्मा को दिया गया था। 2023 में आदित्य प्रताप सिंह चौहान को दिया गया था, लेकिन ये रायपुर छत्तीसगढ़ के रहने वाले हैं, इंदौर के आईआईएम में पढ़ाई करते, इसलिए इन्हें मध्य प्रदेश में भी काउंट किया गया। और 10वें नंबर के हमारे हैं अवनीश तिवारी। संस्थागत श्रेणी में सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार किस संस्था को प्रदान किया गया? आप ध्यान समझिएगा, साल आता है 2019। 2019 को 23 जनवरी यानी पराक्रम दिवस, 23 जनवरी सुभाष चंद्र बोस जी का जन्म जयंती है, उसे पराक्रम दिवस के रूप में पूरे देश में मनाते हैं। 2019 में एक पुरस्कार की घोषणा होती है, उस पुरस्कार का नाम है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार, जिसमें संस्थागत श्रेणी में यानी अगर कोई संस्था डिजास्टर मैनेजमेंट आपदा प्रबंधन के फील्ड में बहुत ही उल्लेखनीय कार्य करती है तो उसे पुरस्कार देते हैं। और ये व्यक्तिगत श्रेणी में यानी दो श्रेणी में ये पुरस्कार दिया जाता है, एक संस्थागत श्रेणी किसी न किसी संस्था को देंगे और एक इंडिविजुअल कैटेगरी किसी व्यक्ति को देंगे जो आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान देता है। जो संस्थागत श्रेणी है उसमें इक्यावन लाख रुपए की प्राइस देते हैं, वहीं इंडिविजुअल जो कैटेगरी है उसमें पांच लाख रुपए की प्राइस दी जाती है। मैंने क्या कथा बात थी, ध्यान सुनिएगा। साल 2019 में भारत सरकार के द्वारा एक पुरस्कार की शुरुआत की जाती है।
आपदा प्रबंधन के लिए दिया जाता है। चूँकि 23 जनवरी को हम देते हैं पराक्रम दिवस नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर, इसीलिए इस पुरस्कार का नाम उन्हीं के नाम पर सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार Netaji Subhash Chandra Bose disaster management award दिया गया। दो कैटेगरी में देते हैं, पहला है संस्थागत कैटेगरी, दूसरा है व्यक्तिगत कैटेगरी। संस्थागत कैटेगरी में इक्यावन लाख रुपए, व्यक्तिगत कैटेगरी में पांच लाख रुपए दिए जाते हैं। साल 2024 में संस्थागत कैटेगरी जो इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी है उसके पुरस्कार की घोषणा कर दी जाती है। वही क्वेश्चन पूछा जाएगा किसे दिया गया, आंसर हो जाएगा पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल। अब ये पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल क्या है? हॉस्पिटल ने अस्पताल है, ये बात तो क्लियर है, लेकिन किसका हॉस्पिटल है? आंसर हो जाएगा एयरफोर्स का। उत्तर प्रदेश में एयरफोर्स के 60 पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल हैं जिन्हें इस साल में इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में संस्थागत श्रेणी में Netaji Subhash Chandra Bose disaster management award दिया गया। कितनी राशि देते हैं? इक्यावन लाख रुपए की राशि देते हैं। आप पूछेंगे सर इस हॉस्पिटल ने 60 पैराशूट हॉस्पिटल ने किया क्या है? उत्तर प्रदेश के हैं, इन्होंने तुर्की और सीरिया, आप सभी को पता होगा बहुत भयानक भूकंप तुर्की में आया हुआ था और उसमें भारत ने सहायता भेजी थी और इस उसी सहायता दल में उत्तर प्रदेश के 60 पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल भी शामिल थे। ध्यान रखिएगा 60 पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल उत्तर प्रदेश के हैं, वायुसेना के हॉस्पिटल हैं। उन्हें साल 2024 के लिए संस्था के श्रेणी में नेताजी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार दिया गया। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यूपी का पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अच्छा, स्थापना कब होती है इस पुरस्कार की? 2019। हर साल देते कब है? 23 जनवरी। 23 जनवरी को पराक्रम दिवस। किसका जन्म जयंती? नेताजी सुभाष चंद्र बोस की। 22 जनवरी 2024 को भारत और किस देश के मध्य सैन्य अभ्यास साइक्लोन प्रारंभ हुआ? आप यहाँ पे न्यूज कटिंग भी देख सकते हैं, Indian and Egyptian armies begin 11 day exercise. तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इजिप्ट में। ध्यान रखिएगा 11 दिवसीय एक्सरसाइज है। एक्सरसाइज का नाम है चक्रवात या साइक्लोन। भारत और इजिप्ट की आर्मी के बीच में आयोजित हुआ। 22 जनवरी से लेकर 1 फरवरी तक चलने वाला है। लेकिन सबसे बात इंपॉर्टेंट ये है कहां आयोजित की जा रही है। आंसर हो जाएगा इजिप्ट के अंसास में। दो पॉइंट ध्यान रखना है, अभ्यास चक्रवात, अभ्यास साइक्लोन भारत और इजिप्ट की सेना के बीच में आयोजित हुई है। कहां हुई है? आंसर हो जाएगा इजिप्ट के अंसास में। इसी तरह एक और जो है सैन्य अभ्यास चर्चा में रही है, उसका नाम है खंजर। ये जो खंजर अभ्यास है भारत और किर्गिस्तान के बीच में होती है। तो पहला पॉइंट ध्यान रखिएगा, जो खंजर है वो भारत और किर्गिस्तान के बीच में हुआ। जो अभ्यास चक्रवात है, साइक्लोन है, भारत और इजिप्ट के बीच में, खंजर भारत और किर्गिस्तान के बीच में। ये जो अभ्यास चक्रवात है ये शुरू होता है इजिप्ट के अंसास में, जबकि जो खंजर अभ्यास है भारत में हिमाचल प्रदेश में बकलोह नामक स्थान है। तो हिमाचल प्रदेश के बकलों में खंजर अभ्यास की शुरुआत की जाती है। अगर आपसे एक और क्वेश्चन पूछ लिया जाए, अभ्यास एक्स डेजर्ट नाइट हाल ही में कहां शुरू हुआ? अभ्यास एक्स डेजर्ट नाइट तीन देश की सेना के बीच में आयोजित हुआ। वो तीन कौन है? तो पहला हो जाएगा भारत, दूसरा हो जाएगा फ्रांस और तीसरा हो जाएगा संयुक्त अरब अमीरात। इन तीनों देशों के बीच में अभ्यास एक्स डेजर्ट नाइट का आयोजन किया गया। कहां किया गया? आंसर हो जाएगा अरब सागर में, और ये वायुसेना का अभ्यास है। तो तीन मिलिट्री एक्सरसाइज की हमने यहाँ पे चर्चा की। पहला, पहली मिलिट्री एक्सरसाइज है चक्रवात साइक्लोन, भारत और इजिप्ट के बीच में। कहां हुआ? तो इजिप्ट के अंसास में हुआ। दूसरा खंजर भारत और किर्गिस्तान के बीच में हुआ। कहां हुआ? हिमाचल प्रदेश के बकलों में। और तीसरा है एक्स डेजर्ट नाइट, किसके किसके बीच में? भारत, फ्रांस और यूएई के बीच में। कहां हुआ? अरब सागर में, और एक प्रकार का वायुसेना अभ्यास है। क्लियर होगी इतनी बातें। इसके अलावा हाल ही में कौन कौन से इंपॉर्टेंट मिलिट्री एक्सरसाइज चर्चा में रहे हैं? संप्रीति भारत और बांग्लादेश के बीच में, मित्र शक्ति भारत और श्रीलंका के बीच में, स्लीनेक्स भारत और श्रीलंका के बीच में, मैत्री भारत थाईलैंड, शियाम भारत और थाईलैंड। तो ध्यान रखिएगा, मैत्री अभ्यास भारत थाईलैंड, जबकि मित्र शक्ति भारत श्रीलंका, वज्र प्रहार भारत अमेरिका, युद्ध अभ्यास भी भारत अमेरिका, कोप इंडिया भी भारत अमेरिका, नोमैडिक एलिफेंट बहुत सुर्खियों में रहा, हाल ही में यह भी आयोजित हुआ है। भारत और मंगोलिया के बीच में nomadic elephant military exercise organise की जाती है। गरुड़ शक्ति भारत और Indonesia, India Indo carpet Bharat और इंडोनेशिया, समुद्र शक्ति भी भारत और इंडोनेशिया। तो भारत और इंडोनेशिया के बीच में कौन कौन से हैं? गरुड़ शक्ति है, इंडिया इंडो कारपेट है और समुद्र शक्ति है। शक्ति अभ्यास भारत फ्रांस और वरुण अभ्यास भारत फ्रांस। तो इतनी मिलिट्री एक्सरसाइज हाल ही में चर्चा में रही है, तो ध्यान रखिएगा। क्लियर होगी इतनी बातें। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। यहाँ पे हमसे अगला सवाल पूछा गया है, रूफ टॉप सोलर पैनल के लिए हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा किस योजना की शुरुआत की गई है? बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सभी को पता होगा कि करंट अफेयर में अगर कोई न्यूज आ जाती है तो वहां से क्वेश्चन बनने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। ध्यान समझिएगा, उस क्वेश्चन पे वापस लौटेंगे। साल आता है 2014। 2014 में एक प्रोग्राम की शुरुआत की जाती है, that is roof top solar programme. नाम से क्लियर है, रूफ यानी छत, टॉप यानी छत के ऊपर, सोलर प्रोग्राम यानी सोलर सेल, यानी हर घर के छत में खुद का क्या हो, अपना एक सोलर पैनल हो, जिससे सौर की बिजली बिजली से घर पूरा चले और जो एक्स्ट्रा बिजली हो जो घर में तैयार हो रही है उसको बेचा भी जा सके, यानी सौर ऊर्जा के मामले में पूरी तरह से भारत आत्मनिर्भर हो सके। उस उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए साल 2014 में रूफ टॉप सोलर प्रोग्राम की शुरुआत करी गई थी। इस प्रोग्राम का लक्ष्य है मार्च 2026 तक 40 गीगावाट सोलर जो है हमारी कैपेसिटी, सोलर एनर्जी कैपेसिटी हो सके। तो मार्च दो तक भारत 40 गीगावाट सौर ऊर्जा क्षमता हासिल कर सके, इसके लिए साल 2014 में रूफटॉप सोलर प्रोग्राम की शुरुआत की गई थी। और इसी प्रोग्राम के तहत, इसी उद्देश्य के के लिए हाल ही में एक नई योजना की शुरुआत की गई है, दैट इज़ प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना। इस योजना की मंजूरी यूनियन कैबिनेट की बैठक जो हुई थी 22 जनवरी 2024 को, उस दौरान की गई। यानी दो तीन पॉइंट क्लियर होना चाहिए। प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना की शुरुआत कब होती है? 22 जनवरी 2024 को घोषणा की जाती है। उद्देश्य क्या है? भारत को सौर क्षमता के मामले पर मार्च 2026 तक 40 गीगावाट के लक्ष्य को हासिल करना। रूफटॉप सोलर प्रोग्राम की शुरुआत साल 2014 में की गई थी। अगर आपसे पूछा जाए कि सौर, कुल सौर ऊर्जा के क्षमता में देश में अव्वल दर्जे पर कौन है, सबसे ऊपर कौन कौन सा राज्य है जहां सबसे ज्यादा सौर ऊर्जा उत्पादित की जाती है, आंसर हो जाएगा हमारा राजस्थान। तो कुल सौर ऊर्जा के क्षमता के मामले में राजस्थान पहले रैंक पर है, 18.7 गीगावाट यहाँ सौर ऊर्जा जो है उत्पादित की जाती है। दूसरे नंबर पर आंसर आ जाएगा हमारा गुजरात है, जहां 10.5 गीगावाट जो है सौर ऊर्जा उत्पादित की जाती है। पहले नंबर पर राजस्थान, दूसरे नंबर पर आ जाएगा गुजरात। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए सोलर रूफटॉप के मामले पर, यानी छत पर सौर ऊर्जा उत्पादन क्षमता के मामले पे पहले नंबर पे गुजरात आ जाता है 2.8 गीगावाट के साथ, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र आ जाता है 1.7 गीगावाट के साथ। मैंने क्या कहा, ध्यान समझिएगा, कुल सौर ऊर्जा के क्षमता के मामले पे राजस्थान देश में पहले नंबर पर है 18.7 गीगावाट के साथ, दूसरे नंबर पर गुजरात है 10.5 गीगावाट के साथ। लेकिन छत पर सौर ऊर्जा उत्पादन के मामले पर पहले रैंक पर है गुजरात 2.1 गीगावाट, दूसरे रैंक पर है महाराष्ट्र 1.7 गीगावाट। देश की पहली सोलर सिटी के रूप में किसे विकसित किया गया? आंसर हो जाएगा सांची। यहाँ पे क्वेश्चन हमसे पूछा गया था रूफटॉप सोलर पैनल के लिए हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा किस योजना की शुरुआत की गई है? हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। यहाँ पे हमसे पूछा गया है 20 से 23 जनवरी 2024 के मध्य तीसरा दक्षिण शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? न्यूज कटिंग भी आप देख सकते हैं। अब कहानी ध्यान से समझिए। साल है 1964 का, 15 जून 1964 का। विश्व भर के 77 विकासशील देश आपस में बैठते हैं और विकासशील देशों के हितों के संरक्षण के लिए ग्रुप की स्थापना की जाती है। उस ग्रुप का नाम है जी सेवेंटी सेवन। आपने जी सेवन का नाम भी सुना होगा, जी ट्वेंटी जो कि अब जी ट्वेंटी वन बन चुका है उसका भी नाम सुना होगा। शायद आप पहली बार जी सेवेंटी सेवन के बारे में सुन रहे होंगे, तो ध्यान रखिएगा जी सेवेंटी सेवन की स्थापना 15 जून 1964 को होती है 77 विकासशील विकासशील देशों के साथ। लेकिन समय के साथ ही इनमें नए नए देश जुड़ते रहे और अगर हम साल 2024 की बात करें तो देश की संख्या 77 से बढ़कर लगभग एक हो चुकी है। क्या कहा था पांच फिर ध्यान समझिएगा। 15 जून 1964 को विश्व भर के 77 विकासशील देश आपस में मिलकर बैठते हैं और जी सेवेंटी सेवन ग्रुप की स्थापना करते हैं। साल 2024 में इसमें देशों की संख्या 77 से बढ़कर लगभग 134 हो चुकी है। जी सेवेंटी सेवन की जो पहली बैठक हुई थी वो हुई थी 10 से 14 अप्रैल 2000 को क्यूबा हवाना में, याद नहीं रखना है। दूसरी बैठक हुई थी 12 जून 2005 को कतर के हेल्डा में, ये भी ध्यान नहीं रखना है। लेकिन ये इंपॉर्टेंट है कि जो तीसरी बैठक है हाल ही में उसका आयोजन 20 से 23 जनवरी 2024 के मध्य अफ्रीका का एक देश है युगांडा, वहां पे आयोजित की गई। जी सेवेंटी सेवन की बैठक को दक्षिण शिखर सम्मेलन के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि हमारी पृथ्वी हो गई, ये इक्वेटर हो गया, तो जितने भी अल्प विकसित और विकासशील देश हैं वो इक्वेटर के आसपास दक्षिणी गोलार्ध में है, यानी साउथ में है। तो अगर आपसे नॉर्थ वर्ल्ड बोले तो नॉर्थ वर्ल्ड उत्तर विश्व कहने का मतलब विकसित देशों से होता है, साउथ वर्ल्ड कहने का मतलब अल्प विकसित और विकासशील देशों से होता है। जो कि जी सेवेंटी सेवन जो है विकसित और अल्प विकसित और विकासशील देशों को रिप्रेजेंट करता है, इसलिए इनकी बैठक को साउथ समिट कहा जाता है। तीसरे नंबर का दक्षिण शिखर सम्मेलन 20 से 23 जनवरी 2024 के मध्य अफ्रीका के युगांडा देश में आयोजित किया गया। इसकी थीम थी किसी को पीछा ना छोड़ना, थीम याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन इसमें भारत को किसने रिप्रेजेंट किया ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन, ध्यान रखिएगा विदेश मंत्री नहीं कह रहा, विदेश मंत्री तो एस जयशंकर है, विदेश राज्य मंत्री हैं वी मुरलीधरन। तो क्या क्या ध्यान रखना है? पहला पॉइंट जी सेवेंटी सेवन विकासशील देशों का एक समूह है, 15 जून 1964 को स्थापना की, वर्तमान में 134 देश जी सेवेंटी सेवन में शामिल है। पहला जो सम्मेलन है वो क्यूबा में हुआ था 2000 में, दूसरा सम्मेलन कतर में हुआ था 2005 में, उसे याद नहीं रखना। तीसरे नंबर का 20 से 23 जनवरी 2024 के बीच में युगांडा में हुआ, इसकी थीम थी किसी को पीछे ना छोड़ना, थीम छोड़ सकते हैं। रिप्रेजेंट किसने किया भारत को, ये याद रखना है विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है 20 से 23 जनवरी 2024 के मध्य तीसरा दक्षिण शिखर सम्मेलन कहां आयोजित किया गया है? हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी युगांडा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। यहाँ पे पूछा है ब्रांड फाइनेंस द्वारा प्रकाशित नवीनतम रिपोर्ट ग्लोबल 500 2024 के अनुसार सबसे मजबूत भारतीय ब्रांड कौन सा है? अब ध्यान समझिएगा, एक फाइनेंस कंपनी है उसका नाम है ब्रांड फाइनेंस। इस ब्रांड फाइनेंस के द्वारा हर साल ग्लोबल 500 रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है। इसमें विश्व के 500 सबसे मूल्यवान जो ब्रांड है उनको रैंकिंग दी जाती है। इस रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे मजबूत, सबसे वैल्यूएबल ब्रांड वीचैट है और ये वीचैट चीन का एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। दूसरे नंबर पर जो सबसे मजबूत ब्रांड है वो है यूट्यूब और तीसरे नंबर पर आता है गूगल, यानी सबसे कीमती, सबसे वैल्यूएबल ब्रांड वीचैट है चीन का, दूसरे नंबर पर यूट्यूब है, तीसरे नंबर पर गूगल है। आप कहेंगे क्या सर किसी भारतीय ब्रांड को टॉप टेन में जगह मिली? मैं कहूंगा नहीं। क्या किसी भारतीय ब्रांड को टॉप ट्वेंटी में जगह मिली? मैं कहूंगा जी हाँ। टॉप ट्वेंटी में सत्रहवें नंबर पर रिलायंस का जियो, जो रिलायंस की सब्सिडरी कंपनी है जियो शामिल है। तो ध्यान रखिएगा जियो भारत का सबसे मजबूत ब्रांड है, विश्व का सत्रहवें नंबर पर है। विश्व का सबसे मूल्यवान ब्रांड वीचैट है चीन का, दूसरे नंबर पर यूट्यूब है, तीसरे नंबर पर जो है गूगल है। इसके अलावा टॉप 25 में भारत की दो और कंपनी शामिल है। तेईसवें नंबर पर एलआईसी है और चौबीसवें नंबर पर जो है एसबीआई है। यानी टॉप 25 में भारत के तीन ब्रांड शामिल हैं। सत्रहवें नंबर पर रिलायंस का जियो, तेईसवें नंबर पर एलआईसी और चौबीसवें नंबर पर हमारा हो जाएगा एसबीआई। क्वेश्चन पूछा गया है ब्रांड फाइनेंस द्वारा प्रकाशित नवीनतम रिपोर्ट ग्लोबल 500 2024 के अनुसार सबसे मजबूत भारतीय ब्रांड कौन सा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रिलायंस। कौन से रैंक पर है? सत्रहवां। एलआईसी किस रैंक पर है? तेईसवें। एसबीआई किस रैंक पर है? चौबीसवें। सबसे मजबूत कौन सा है? वीचैट। दूसरे नंबर पर यूट्यूब और तीसरे नंबर पर हमारा आ जाएगा गूगल। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के अनुसार जनवरी 2024 में भारत किस देश को पीछे छोड़कर विश्व का चौथा बड़ा शेयर बाजार बन गया है? अब ध्यान समझिएगा, एक जो है सर्वे कंपनी है उसका नाम है ब्लूमबर्ग। ब्लूमबर्ग ने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी किया और इस रिपोर्ट में बताया गया कि सबसे मजबूत जो शेयर मार्केट है वो अमेरिका की है। अमेरिका के शेयर मार्केट की जो टोटल वैल्यू है 50.86 ट्रिलियन डॉलर है। सबसे मजबूत शेयर मार्केट यूएसए का, दूसरा सबसे मजबूत शेयर मार्केट चीन का, इसके शेयर मार्केट की वैल्यू 8.44 ट्रिलियन डॉलर है। तीसरे नंबर पे आता है जापान 6.36 ट्रिलियन डॉलर। चौथे नंबर पर हांगकांग हुआ करता था, लेकिन हांगकांग को पीछा करते हुए चौथे नंबर का सबसे बड़ा शेयर मार्केट भारत बनकर उभरा है। भारत के शेयर मार्केट की अगर आप टोटल उसकी बात करें तो 4.33 ट्रिलियन डॉलर है। हांगकांग पांचवें नंबर पर आ चुका है। हांगकांग के शेयर मार्केट की जो कीमत है 4.29 ट्रिलियन डॉलर है। तो एक बात ध्यान से समझिएगा, कंपनी ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के अनुसार सबसे मजबूत शेयर मार्केट अमेरिका, दूसरे नंबर पर चीन, तीसरे नंबर पर जापान, चौथे नंबर पर भारत पहुंच गया है हांगकांग को पीछे करते हुए, पांचवें नंबर पर आ जाता है हांगकांग। क्वेश्चन पूछा है ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट 2000, 2024 में भारत किस देश को पीछे छोड़कर विश्व का चौथा सबसे बड़ा शेयर बाजार बन गया है? हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हांगकांग। क्लियर होगी इतनी बातें। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। 23 जनवरी 2024 को किसे विश्व स्वास्थ्य संगठन दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? अब ध्यान समझिएगा, विश्व स्वास्थ्य संगठन या WHO. WHO की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को करी गई थी, इसलिए हर साल 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे यानी विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। ऐसे ध्यान रखिएगा, जब स्वास्थ्य पर संकट आती है तो जान वाली बात आ जाती है, जान भी जा सकती है, तो मुख्यालय जान से जिनेवा। वर्तमान में इसके मुखिया कौन है? डॉक्टर टेड्रोस हैं।
इसके W H W H O के छह रीजनल जोन है। आप लोगों ने देखा होगा कि कोई भी हेडक्वार्टर होता है उसके सब हेडक्वार्टर होते हैं, रीजनल हेडक्वार्टर होते हैं। डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? आंसर हो जाएगा हमारा जिनेवा में, लेकिन छह रीजनल कार्यालय हैं। डब्ल्यू एच ओ के पूरे जोन को छह हिस्सों में बांटा है, जिनमें से ये वाला जो आप हिस्सा देख रहे हैं साउथ ईस्ट एशिया, दक्षिण पूर्व एशिया। दक्षिण पूर्व एशिया डब्ल्यू एच ओ को कार्यालय नई दिल्ली में है और हाल ही में दक्षिण पूर्व एशिया डब्ल्यू एच ओ कार्यालय की जो निदेशक हैं नियुक्त की गई हैं साइमा वाजिद को। ये साइमा वाजिद कहाँ की हैं? बांग्लादेश की हैं और ये और कोई नहीं बल्कि बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, उनकी बेटी हैं। कहने का मतलब मैंने ये कहा कि हाल ही में साइमा वाजिद को डब्ल्यू एच ओ के दक्षिण पूर्व एशिया का क्षेत्रीय निदेशक नियुक्त किया गया है। बांग्लादेश की हैं, शेख हसीना की बेटी हैं। डब्ल्यू एच ओ के छह रीजनल जोन हैं। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना सात अप्रैल 1948 को की गई थी। मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। वर्तमान में इसके जो डायरेक्टर जनरल है डॉक्टर टेड्रोस हैं। अच्छा, साइमा वाजिद से पहले इस निदेशक के पद पर कौन था? तो भारत की पूनम खेत्रपाल थी। पूनम खेत्रपाल की जगह अब कौन आ गई है? साइमा वाजिद। तो यहाँ पे पूछा गया है तेईस जनवरी 2024 को किसे विश्व स्वास्थ्य संगठन दक्षिण पूर्व एशिया के क्षेत्र की निदेशक नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए साइमा वाजिद। चूंकि अपॉइंटमेंट का क्वेश्चन है तो इसी क्वेश्चन के साथ देख लेते हैं हाल में कौन कौन से इंपॉर्टेंट रिसेंट अपॉइंटमेंट्स हुए हैं। रघुराम अय्यर, याद करिए मैंने आप लोगों को पिछले ही वीक में ही पढ़ाया था कि रघुराम अय्यर को इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अपॉइंट किया गया है। इंद्रमणि पांडे को बिम्स्टेक का नया डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किया गया है। गैब्रियल अटर फ्रांस के इतिहास में पहले समलैंगिक और सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री बने हैं। शेख हसीना पांचवीं बार बांग्लादेश के प्रधानमंत्री बनी है। A N Pramod Indian navy के director general of naval operation यानी डी जी एन ओ अपॉइंट हुए हैं। अरविंद पनगड़िया सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। दलजीत सिंह चौधरी को हाल ही में सशस्त्र सीमा बल एस एस बी का डायरेक्टर जनरल बनाया गया है। तो ध्यान रखिएगा साइमा वाजिद के बारे में जो है डब्ल्यू एच ओ की दक्षिण पूर्व एशिया का क्षेत्रीय निदेशक अपॉइंट किया गया है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। जनवरी 2024 में मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को उत्कृष्ट पर्यावरण प्रबंधन के लिए किस अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ध्यान रखिएगा मध्य प्रदेश का प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, इसने एक ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप की है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का समावेश करते हुए जो औद्योगिक प्रदूषण को मेजरमेंट करेगा। मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की इसी उपलब्धि को देखते हुए उसे Skoch order of merit award 2023 से सम्मानित किया गया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। भारत का पहला रिसर्च आईआईटी सैटेलाइट कैंपस कहां स्थापित किया जाएगा? भारत मध्य प्रदेश का इंदौर शहर देश का एकमात्र ऐसा शहर है जहां पे आईआईएम भी है और आईआईटी भी है। इंदौर आईआईएम की स्थापना 1996 में करी गई थी, उन्नीस में, वहीं इंदौर आईआईटी की स्थापना साल 2009 में। इंदौर आईआईटी ने हाल ही में ऐसी घोषणा की है और इसे, इस प्रस्ताव को मंजूरी भी मध्य प्रदेश शासन के द्वारा मिल चुकी है। इंदौर आईआईटी अपना एक सैटेलाइट कैंपस खोलने जा रहा है, कहाँ पे आंसर हो जाएगा उज्जैन में। सर इस कैंपस में ऐसा होने क्या वाला है खास? इस कैंपस में बहुत सारी टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस करी जाएगी। इस कैंपस में deep tech research and laboratory discovery centre establish किया जाएगा और इस लैब के माध्यम से एस्ट्रोलॉजी के फील्ड में जो रिसर्च करने वाले व्यक्ति हैं उनको आधुनिक सुविधाएं मिल पाएंगी। तो कुल मिलाकर केवल आपको इतना ध्यान रखना है कि भारत का पहला रिसर्च आईआईटी सेंटर कहां स्थापित होगा? उज्जैन में। कौन सा आईआईटी स्टैब्लिश करेगा? आंसर हो जाएगा आईआईटी इंदौर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, उज्जैन में देश का पहला आईआईटी सैटेलाइट कैंपस स्थापित किया जा रहा है। उज्जैन कई मामले में देश में अव्वल दर्जे पर आ रहा है। कौन कौन से मामले पर उज्जैन चर्चा में रहा? हाल ही में देश का पहला हाइजीन फूड स्ट्रीट प्रसादम का लोकार्पण उज्जैन में किया गया है। देश का पहला यूनिटी मॉल उज्जैन में बनाया जा रहा है। मध्य प्रदेश की पहली साइंस सिटी के रूप में उज्जैन को डेवलप किया जा रहा है। मध्य प्रदेश का पहला मेडिकल डिवाइस पार्क भी उज्जैन में ही बनाया जा रहा है। उज्जैन का जो महाकाल मंदिर है वो F S S A I food safety and standard authority of India द्वारा दिए जाने वाले सेब भोग सर्टिफिकेट से प्रमाणित पहला मंदिर भी है। उज्जैन में मध्य प्रदेश का पहला पर्यटन थाना भी स्थापित किया गया है और इसी लिस्ट में अब यह भी जुड़ जाएगा कि उज्जैन में देश का पहला I research IIT satellite campus भी स्थापित किया जा रहा है। क्लियर होगी इतनी बातें? बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। यहाँ पे हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, जनवरी 2024 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा कितने व्यक्तियों को जीवन रक्षा पदक श्रृंखला पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? अब यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, एक पुरस्कार है, पुरस्कार का नाम है जीवन रक्षा पदक श्रृंखला पुरस्कार 2023। नाम से क्लियर है, जीवन और रक्षा, यानी ऐसे व्यक्तियों को दिया जाएगा जिन्होंने डिजास्टर की, डिजास्टर की कंडीशन में, आपदा की स्थिति में दूसरे के जान को बचाने के लिए खुद के जान को झोंक दिया। तो ध्यान रखिएगा, जीवन रक्षा पुरस्कार हर साल राष्ट्रपति के द्वारा दिया जाता है। जैसे पद्म अवार्ड में तीन आते हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री, वैसे ही जीवन रक्षा पुरस्कार में तीन पुरस्कार आते हैं। एक पुरस्कार का नाम है सर्वोत्तम जीवन रक्षा पुरस्कार, दूसरा का नाम है उत्तम जीवन रक्षा पदक और तीसरा का नाम है केवल जीवन रक्षा। मैंने क्या कहानी बांट दी, ध्यान समझिएगा। हर साल राष्ट्रपति के द्वारा ऐसे व्यक्तियों को सम्मानित किया जाता है जिन्होंने आपदा की स्थिति में, डिजास्टर की स्थिति में दूसरे की जान की रक्षा की है। पुरस्कार का नाम है जीवन रक्षा पदक और इस पदक के अधीन तीन पुरस्कार आते हैं, सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक, उत्तम जीवन रक्षा पदक और केवल जीवन रक्षा पदक। इस साल तीन ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक दिया गया, सात ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें उत्तम जीवन रक्षा पदक दिया गया और 21 ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें केवल जीवन रक्षा पदक दिया गया। टोटल को अगर आप काउंट करेंगे तो सात तीन दस और 21 यानी 31 व्यक्तियों को इस साल जीवन रक्षा पदक से सम्मानित किया गया है। तो वही आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जनवरी 2024 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा कितने व्यक्तियों को जीवन रक्षा पदक श्रृंखला पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा इकतीस। एक बार फिर से देख लीजिए, तीन सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक, सात उत्तम जीवन रक्षा पदक और जो इक्कीस है जीवन रक्षा पदक। अब आपको इतने नाम तो याद हो नहीं सकते, तो केवल तीन नाम ध्यान में रखने की कोशिश करिएगा। याद हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं हो तो टेंशन नहीं लेना है। सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक में मास्टर एंथोनी वा, वान माइया को यह पुरस्कार दिया गया है, मरणोपरांत मिजोरम की है। मेलोडी लाल रे मृति इनको पुरस्कार दिया गया है, मरणोपरांत मिजोरम की है। और सूरज आर को यह पुरस्कार दिया गया है, केंद्रीय रिजर्व जो पुलिस बल है उसके थे, इन्हें भी मरणोपरांत यह सम्मान दिया गया है। क्लियर होगी इतनी बातें। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी को लगातार दूसरी बार आईसीसी पुरुष T twenty cricketer of the year का खिताब दिया गया? आप सभी को पता है जो आईसीसी है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ये क्रिकेट की अंतरराष्ट्रीय गवर्निंग बॉडी है। 15 जून 1909 की स्थापना हुई थी। यूएई के दुबई में इसका हेडक्वार्टर है। वर्तमान में आईसीसी के अध्यक्ष हैं ग्रेग बार्कले, जबकि सीईओ हैं जॉफ अलार्डिस। ये अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जो है क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी है। इसके द्वारा हर साल ये जो है आईसीसी के अवार्ड की घोषणा की जाती है। इस साल भी साल 2023 के पुरस्कारों की घोषणा की गई है, जिसमें आईसीसी पुरुष T twenty cricketer of the year का अवार्ड सूर्य कुमार यादव को दिया गया है। ये इन्हें लगातार दूसरी बार मिल रहा है। साल 2022 में भी आईसीसी पुरुष T twenty cricketer of the year का अवार्ड सूर्य कुमार यादव को दिया गया था। यही पुरस्कार साल 2023 के लिए फिर से सूर्य कुमार यादव को दिया गया। इसी तरह आईसीसी महिला T twenty cricketer of the year Matthews को दिया गया, वेस्ट इंडीज के हैं। ICC men's ODI cricketer of the year का अवार्ड विराट कोहली को दिया गया। ऐसे बहुत सारे कैटेगरी के अवार्ड है, लेकिन आपको ध्यान केवल दो ही रखना है। पहला सूर्य कुमार यादव वाला IC ICC men's T twenty cricketer of the year, उसी तरह ICC men's ODI cricketer of the year Virat Kohli. बस ये दो अवार्ड ध्यान रखिएगा, बाकी आपको पढ़ लेना है, याद हो जाए तो अच्छी बात है। क्वेश्चन पूछा गया है, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी को लगातार दूसरी बार आईसीसी पुरुष T twenty cricketer of the year का अवार्ड दिया गया? सूर्य कुमार यादव, जबकि आईसीसी पुरुष ODI cricketer of the year का अवार्ड विराट कोहली को। ठीक है, चलिए, जैसे ही यहाँ पे इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल अंतरराष्ट्रीय स्तर पर क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी है, वैसे ही भारत के भीतर क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी है बीसीसीआई। बीसीसीआई का फुल फॉर्म है board of control for cricket in India. 1 दिसंबर 1928 को इसकी स्थापना हुई थी। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। रोजर बिन्नी वर्तमान में अध्यक्ष हैं, राजीव शुक्ला बीसीसीआई के वर्तमान उपाध्यक्ष हैं, सचिव जय शाह हैं। अगर पुरुष टीम की कोच पूछे तो राहुल द्रविड़ और महिला टीम की कोच पूछे तो आंसर हो जाएगा अमोल मजुमदार। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। मध्य, यहाँ पे ध्यान समझिएगा, इंटरनेशनल लेवल पर क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी है आईसीसी, मध्य प्रदेश भारत के भीतर क्रिकेट गवर्निंग बॉडी है बीसीसीआई, वैसे मध्य प्रदेश के भीतर क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी है एमपीसीए। एमपीसीए का फुल फॉर्म है मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन। इसकी स्थापना 1956 में हुई थी मध्य प्रदेश के गठन के साथ। इसके पहले ये संस्था होलकर क्रिकेट एसोसिएशन के नाम से जानी जाती थी, यानी मध्य प्रदेश के गठन के साथ ही होलकर क्रिकेट एसोसिएशन को मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन एमपीसीए के रूप में तब्दील कर दिया गया। वर्तमान में इसका जो अध्यक्ष हैं अभिलाष खांडेकर हैं, सचिव संजीव राव हैं और इसका जो मुख्यालय है होलकर क्रिकेट स्टेडियम इंदौर में। तो ध्यान रखिएगा, इंटरनेशनल लेवल पर क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी आईसीसी, भारत में क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी बीसीसीआई और मध्य प्रदेश में क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी है एमपीसीए। जनवरी 2024 में किसके द्वारा असम के ब्रेव हार्ट लाचित बारफुकन पुस्तक का विमोचन किया गया? यहाँ पे आप न्यूज कटिंग भी देख सकते हैं। Amit Shah unveil Assam brave heart Lachit Lachit Barphukan पुस्तक का विमोचन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन डी, गृह मंत्री अमित शाह। बस इसमें ज्यादा पीएचडी नहीं करना, बस ध्यान रखना है असम के ब्रेव हार्ट लचित बारफुकन पुस्तक का विमोचन हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा किया गया है। किस वर्ष से 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत की गई थी? आप सभी को पता है 25 जनवरी 1950 को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना होती है, भारत निर्वाचन आयोग। 25 जनवरी को भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना की स्मृति के तौर पर साल 2011 से हर साल राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाने की शुरुआत करिए। मैंने क्या कहा, ध्यान समझिएगा, 25 जनवरी 1950 को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना होती है। साल 2011 से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना दिवस को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाने की शुरुआत की जाती है। इस साल साल 2024 में चौदहवें एडिशन का राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया गया। इसकी थीम क्या है आपसे पूछी जा सकती है, ध्यान रखिएगा। तेईसवीं जो तेरहवें नंबर का जो राष्ट्रीय मतदाता दिवस था साल 2023 में और चौदहवें नंबर का जो राष्ट्रीय मतदाता दिवस है साल 2024 में, दोनों की ही एक जैसी थीम है। थीम है वोट जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालेंगे हम। इंग्लिश में अगर बोले तो nothing like voting, I vote for sure. 13 और 14 नेशनल वोटर्स डे की थीम थी। कब से मनाना शुरू हुआ? आंसर हो जाएगा साल 2011। उद्देश्य क्या है? मतदाताओं को उनके अधिकार और कर्तव्य के प्रति जागरूक करना। यहाँ पे हमसे पूछा गया है अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा हर साल 24 जनवरी को इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन मनाया जाता है। इसे मनाने की शुरुआत साल 2019 से हुई थी, यानी दो दिवस हम लोगों ने देख लिया। 25 जनवरी को मनाते हैं राष्ट्रीय मतदाता दिवस, 24 जनवरी को मनाते हैं अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस। इसके अलावा, अलावा अगर हम बात करें 23 जनवरी को पराक्रम दिवस मनाया जाता है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जन्म जयंती के उपलक्ष्य पर। लास्ट वीक हम लोगों ने 23 जनवरी पराक्रम दिवस के बारे में डिटेल से कवर किया था। 24 जनवरी को राष्ट्रीय का राष्ट्रीय बालिका दिवस भी मनाया जाता है, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे और इंटरनेशनल डे फॉर एजुकेशन भी मनाया जाता है। 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाते हैं और राष्ट्रीय पर्यटन दिवस भी मनाते हैं।
गणतंत्र दिवस, रिपब्लिक डे आप सभी को पता है हर साल 26 जनवरी को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस, इंटरनेशनल कस्टम डे 28 जनवरी को मनाते हैं। भारतीय समाचार पत्र दिवस 29 जनवरी को मनाते हैं, सॉरी 28 दिसंबर 28 जनवरी। शहीद दिवस 30 जनवरी को मनाया जाता है। विश्व कुष्ठ रोग दिवस, वर्ल्ड लेप्रोसी डे 30 जनवरी को मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय जेब्रा दिवस, इंटरनेशनल जेब्रा डे 31 जनवरी को मनाया जाता है। तो ध्यान रखिएगा, 23 जनवरी पराक्रम दिवस, राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 24 जनवरी, राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस 25 जनवरी, गणतंत्र दिवस 26 जनवरी, अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस इंटरनेशनल कस्टम डे 28 जनवरी, भारतीय समाचार पत्र दिवस 29 जनवरी, शहीद दिवस महात्मा गांधी के बलिदान दिवस के उपलक्ष्य में 30 जनवरी, विश्व कुष्ठ रोग दिवस भी 30 जनवरी, अंतर्राष्ट्रीय जेब्रा दिवस 31 जनवरी को मनाया जाता है। इस तरह हम लोगों ने आज की क्लास में 22 से लेकर 28 जनवरी तक की इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के मुद्दों को कवर कर लिया। चूंकि क्लास थोड़ी सी लंबी हो गई क्योंकि टॉपिक बहुत ज्यादा थे। भारत रत्न के बारे हम लोग के बारे में हम लोगों ने डिटेल में पढ़ा, पद्म भूषण, पद्मश्री, पद्म विभूषण के बारे में डिटेल में कवर किया और भी बहुत सारे मुद्दे महत्वपूर्ण थे, इसलिए आज की क्लास हमारी लंबी हो गई है। रिवीजन नहीं करा रहा हूं, लेकिन एक बार आप सारे क्वेश्चन को रिवाइज जरूर कर लीजिएगा। PDF की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। इसके अलावा Aakar IAS के TELEGRAM पर आपको दैनिक बेस पर यानी डेली बेसिस पर जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के मुद्दे हैं उसकी पोस्ट शेयर की जाती है, साथ ही साथ क्विज भी आपको भेजे जाते हैं। तो Aakar IAS के TELEGRAM चैनल से जरूर जुड़िए। अगर अभी आप अगर अभी तक आप TELEGRAM चैनल से नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में TELEGRAM चैनल की लिंक प्रोवाइड करी गई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट मंडे 9:30 पीएम पर अगले वीक के करंट अफेयर मुद्दे के साथ। इसके अलावा हम अगले वीक में बजट की भी चर्चा करेंगे, इकोनॉमिक सर्वे के महत्वपूर्ण मुद्दे की भी चर्चा करेंगे, साथ ही साथ जनवरी मंथ के पूरा जो कंपाइलेशन है, मंथली करंट अफेयर का जो रिवीजन है, उसकी क्लास भी Aakar IAS के यूट्यूब चैनल पर अपलोड करा दी जाएगी। क्लास पसंद आई है तो लाइक करें और अपने सुझाव कमेंट सेक्शन पे देना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद, जय भारत। Thank you everyone.